Hello and welcome to everyone. आज हम Assam TET पेपर वन का EVS पार्ट से हम दूसरा टॉपिक को देखेंगे, जो कि है हमारा Some Social Issues, कुछ समाजिक मुद्दे। ओके, तो इसको स्टार्ट करते हैं। देखिए, फर्स्ट आता है कि सामाजिक मुद्दे होते क्या हैं, तो इसका आंसर देखिए आप लोग। A social issue is a problem that affects many people within a society. It is a group of common problem in present day society and ones that many people strive to solve. यानी कि क्या है, ये जो सामाजिक मुद्दा है, एक समस्या है जो एक समाज के भीतर कई लोगों को प्रभावित करता है। It means ये ऐसा नहीं कि किसी एक पर्सन को वो अफेक्ट करता है, ऐसा नहीं, ये बहुत सारे एक कम्युनिटी को, एक सोसाइटी को, एक ग्रुप को वो क्या करता है, अफेक्ट करता है। यह वर्तमान समाज में आम समस्याओं का एक समूह और जिन्हें बहुत से लोग हल करने का प्रयास करते हैं। यानी कि अगर हम देखें अपने सोसाइटी में आसपास देखते हैं तो लोग क्या चाहते हैं, तो एक साथ मिलके वो क्या करना चाहते हैं, प्रॉब्लम को सोल्यूशन करना चाहते हैं। उसके बाद देखते हैं हम लोग इसमें और क्या दिया गया है। Next point, social issues are the source of conflicting opinions on the ground of what are perceived as morally correct or incorrect personal life or interpersonal social life decision. It means सामाजिक मुद्दे नैतिक रूप से सही या गलत व्यक्तिगत जीवन या पारस्परिक सामाजिक जीवन के निर्णयों के आधार पर परस्पर विरोधी राय का स्रोत होते हैं। It means यह जो भी सोशल इश्यूज होते हैं वो क्या होते हैं, अगर किसी के पर्सनल लाइफ या फिर उनके सामाजिक जीवन को देखा जाए तो उनके बीच में किसी एक टॉपिक को लेके अगर उनके बीच में विरोध आता है, यानी कि उस पर अलग-अलग अगर व्यू आता है, तो वही बाद में चले क्या होता है, सोशल इश्यूज बन जाता है, क्योंकि कुछ लोग उसके बारे में अपना अलग व्यू देते हैं और दूसरों का अलग व्यू होता है। तो ये क्या होता है, उन लोगों का एक विरोध का एक स्रोत होता है, जिससे कि लोगों के में आपस में विरोध होना स्टार्ट हो जाता है। It is often the consequences of factor extending beyond an individual's control. क्या है यह? यह अक्सर किसी व्यक्ति के नियंत्रण से परे फैले कारकों का परिणाम होता है। यानी कि अगर देखा जाए तो यह कुछ लोग क्या चाहते हैं, किसी को कंट्रोल करना चाहते हैं, सोसाइटी में हर एक चीज़ को कंट्रोल करके रखना चाहते हैं, तो अगर उनके कंट्रोल से वो निकल जाता है, एक्सटेंड हो जाता है, तो उसी का क्या ये कॉन्सिक्वेंस बन जाता है, सोशल इश्यूज। ओके, तो हमारे Syllabus में कुछ सोशल इश्यूज को मेंशन किया गया है जिसको हमें पढ़ना है, जिसमें से नंबर वन है इलिटरेसी, निरक्षरता। इलिटरेसी क्या है उसको देखते हैं। Illiteracy affect an individual in all area of their life. An illiterate individual cannot read and write and thus cannot join the workforce or many work as unliked labor. Lack awareness to make an informed decisions which affect them and their community. It means क्या हुआ, निरक्षरता व्यक्ति को उसके जीवन के सभी क्षेत्रों को प्रभावित करता है। यानी कि अगर इलिटरेसी को देखा जाए, यह ऐसा नहीं कि पर्सन के एक ही एरिया को कवर करता है या फिर उसको प्रभावित करता है, यह मनुष्य के हर एक क्षेत्र को प्रभावित करता है। मतलब यह पूरा उनका होल लाइफ से रिलेटेड होता है, हर एक एरिया को प्रभावित करता है।
एक अनपढ़ व्यक्ति पढ़ और लिख नहीं सकता और इस प्रकार कार्यबल में शामिल नहीं हो सकता या अकुशल श्रमिक के रूप में काम कर सकता है। एक सूचित निर्णय लेने के लिए जागरूक की कमी है जो उन्हें और उनके समुदाय को प्रभावित करती है। यानी कि अगर हम इलिटरेसी को देखते हैं तो ये क्या करता है, एक्चुअली में इलिटरेसी होती क्या है, अगर कोई व्यक्ति पढ़ और लिख नहीं सकता तो उसको क्या बोलेंगे हम लोग, इलिटरेट पर्सन बोलेंगे। ओके, तो इलिटरेट होने की वजह से उसको क्या होना करना पड़ता है, किसी भी मतलब जैसे तैसे काम को करना पड़ता है, क्योंकि उसको एक एक्चुअल एक ढंग का काम नहीं मिलता, क्योंकि उस पढ़ा लिखा नहीं है सो उसको अच्छा काम नहीं मिल पाता है ना। तो जो भी उसको काम मिलता है, जैसा भी काम मिलता है, तो उसको मजबूर होकर उस काम को करना पड़ता है, जो कि पूरे सोसाइटी को, पूरे समुदाय को क्या करता है, प्रभावित करता है। इसी में नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। देखिए, illiteracy is one of the biggest problem in India. Gone are the days when the basic needs were referred to roti, kapda and makan. There is an addition to it. Now it stands for roti, kapda, makan, education and health. अगर मतलब देखा जाए तो जो इलिटरेसी है इंडिया में बहुत ही एक बड़ा प्रॉब्लम है। ओके, पहले ज़माने में क्या जो बुनियादी ज़रूरतें होती है ना, उसमें तीन चीज़ें इंक्लूड था, बस क्या क्या था वो, रोटी, कपड़ा एंड मकान, तीन चीज़ को इंक्लूड किया जाता था बेसिक नीड के अंदर। लेकिन अब वो ज़माना चला गया है। अगर कोई पूछता है what are the basic needs, तो हमारा आंसर सिर्फ रोटी, कपड़ा, मकान नहीं होगा, उसमें और दो चीज़ इंक्लूड कर दिया गया है जो कि है एजुकेशन एंड हेल्थ। ओके, तो इसके अकॉर्डिंगली हम समझ सकते हैं कि जो एजुकेशन है हमारे सोसाइटी के लिए कितना वो ज़रूरी है, जिसको बेसिक नीड के अंदर रखा गया है, है ना। इसी में नेक्स्ट देखिए कॉजेज ऑफ इलिटरेसी। इसमें फर्स्ट जो पॉइंट है लेस एजुकेटेड पेरेंट्स, यानी कि पहले ज़माने में अगर देखा जाए तो गार्जियंस इतने एजुकेटेड नहीं रहते थे, यानी कि उनके पास नॉलेज उतना नहीं रहता था या फिर वो पढ़े लिखे नहीं होते थे। ओके, नेक्स्ट पॉइंट इसमें देखिए पॉवर्टी, तो गरीबी बहुत ही बड़ा एक रीज़न है किस चीज़ के लिए, इलिटरेसी के लिए, क्योंकि अगर लोगों के पास पैसा नहीं रहेगा, खाने के लिए उनके पास नहीं रहेगा, तो पढ़ाई तो बहुत दूर की बात है ना, जिसके वजह से सोसाइटी में इलिटरेसी रेट भी बढ़ते जाता है। थर्ड पॉइंट है पॉपुलेशन, तो पॉपुलेशन ये बहुत बड़ा रीज़न है। उसके साथ ही करप्शन, बैकवर्ड थिंकिंग, तो ये यहाँ पे हमने पॉइंट्स देखा है, तो ये सब चीज़ क्या होता है, इलिटरेसी को बहुत ज़्यादा वो बढ़ावा देते हैं। अगर बैकवर्ड थिंकिंग में देखा जाए तो पुराने ज़माने के लोगों का क्या थॉट था, ज़्यादा पढ़ाई करना भी हमारे लिए हानिकारक होता है। तो लोगों का ये पुराना जो सोच है, भ्रष्टाचार है, ये सब चीज़ से इलिटरेसी रेट हमारे इंडिया में बहुत ज़्यादा अफेक्ट होता है। अभी हम इसका सोल्यूशन को देखते हैं। तो solutions of illiteracy in India, solutions क्या है हमारे सामने देखिए, free education, awareness, free books, lower educational cost. यानी कि अगर ये चीज़ को देखा जाए, अगर इन चार पॉइंट्स को फॉलो किया जाए, और भी बहुत सारे पॉइंट्स है but most of the important points ये है, अगर इन चीज़ को हम फॉलो करें तो इंडिया में जो इलिटरेसी रेट है उसको हम कम कर सकते हैं। शिक्षा को लेके जागरूकता होना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि हमारे लाइफ में शिक्षा का महत्व क्या है, उसके महत्व को अगर हम नहीं पहचान पाएंगे तो हम पढ़ाई ही नहीं करेंगे, है कि नहीं। तो अवेयरनेस बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। साथ ही साथ फ्री बुक्स, अगर हमें बुक्स फ्री में मिल जाए, देखिए कुछ कुछ चीज़ें ऐसी भी होती हैं कि पैसे की वजह से हम नहीं पढ़ पाते हैं ना। मान लीजिए हमें कोई बुक्स चाहिए, उसका प्राइस बहुत ज़्यादा हाई है, तो लैक ऑफ मनी हम उस प्रोडक्ट को, उस बुक्स को परचेस नहीं कर सकते। अगर हम परचेस नहीं करेंगे तो उसके बारे में हमें नॉलेज नहीं मिलेगा, है कि नहीं। तो अगर हमें फ्री बुक्स मिल जाता है, वो हमें प्रोवाइड हो जाता है फ्रीली, तो हम आराम से उसकी, उसमें जो भी नॉलेज है उसको हम ले सकते हैं। साथ ही साथ इसमें क्या है, लास्ट पॉइंट देखिए, लोअर एजुकेशनल कॉस्ट, यानी कि अगर कोई शिक्षा हमें मिलती भी है, हाई एजुकेशन अगर हम गेन भी करते हैं, उसका कॉस्ट अगर कम हो, अगर कम पैसा दे के हमें वो नॉलेज मिल जाता है, वो एजुकेशन मिल जाता है, तो वो हमारे लिए काफ़ी हेल्पफुल होता है और उसे हम ले भी सकते हैं आराम से। ओके, तो अभी नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं जो कि हमारा दूसरा सोशल इशू है, चाइल्ड लेबर। हिंदी में इसको बाल श्रम बोलते हैं। इसके बारे में देख लेते हैं। The term child labor is often defined as work that deprives children of their childhood, their potential and their dignity, and it is harmful to physically and mentally development. It refers to work that is mentally, physically, socially or morally dangerous and harmful to children. It means क्या हुआ, अगर हम चाइल्ड लेबर टर्म को डिफाइन करते हैं तो ये क्या चीज़ है, तो बच्चों के जो बचपना को उनका छीन लेना, ओके, यानी कि कोई बच्चा बचपन में क्या डिज़र्व करता है उसको वो नहीं मिलता। अगर जैसे कि मान लीजिए उनका बचपना हो गया, उनकी गरिमा हो गई, वो सब पोटेंशियल अगर डिग्निटी को देखा जाए, ये सब चीज़ से छीन लिया जाता है। यानी कि बचपन में हमें जो चीज़ मिलना चाहिए वो हमें नहीं मिल पाता है, उसे हम डिप्राइव्ड हो जाते हैं, उसे हम वंचित हो जाते हैं। तो ये सब चीज़ को हम चाइल्ड लेबर में देखते हैं, क्योंकि बचपन का टाइम होता है पढ़ाई करने का, अच्छा लाइफ हमें मिलने का, तो उस टाइम हम पढ़ाई नहीं कर पाते हैं, अच्छा लाइफ हमें नहीं मिल पाता है, और हम क्या करते हैं, किसी कारखाने में जाके, किसी फैक्ट्री में जाके काम करते हैं, फिर नॉर्मली कहीं ना कहीं चाइल्ड लेबर के रूप में हम एंगेज हो जाते हैं। तो इससे क्या होता है, हमारा जो बचपन होता है वो छिन जाता है, और इससे बच्चों का जो फिजिकली और मेंटली डेवलपमेंट होता है वो ग्रोथ नहीं हो पाता है, उसमें उसमें बहुत सारे प्रॉब्लम्स आ जाते हैं, वो फिजिकली एंड मेंटली डेवलपमेंट उनको नहीं मिल पाता है। ओके, और अगर एक देखा जाए इस चीज़ को, चाइल्ड लेबर को, तो चाइल्ड लेबर से बच्चों के mentally, physically, socially and morally, ये हर एक एंगल से उसको हार्मफुल पहुंचाता है, अच्छे से उनका डेवलपमेंट नहीं हो पाता है। ओके, तो ये था हमारा चाइल्ड लेबर। तो अभी हम इससे कुछ कॉजेज़ देख लेते हैं, क्या है चाइल्ड लेबर के कॉजेज़। नंबर वन, पॉवर्टी। गरीबी के वजह से चाइल्ड लेबर बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे फैमिली हैं जो जिनके पास खाने के लिए नहीं है, पैसा नहीं है, तो मजबूर होकर कुछ पेरेंट्स भी क्या करते हैं, मजबूर में अपने बच्चों को कहीं भी भेजते हैं काम करने के लिए। अगर उन्हें बच्चों से पैसा मिलता है तो वो उससे वो लोग अपना काम चला सकते हैं। तो गरीबी बहुत एक बड़ा रीज़न है चाइल्ड लेबर में।
तो इसमें नेक्स्ट पॉइंट है इलिटरेसी, यानी कि निरक्षरता। तो लोगों के अंदर शिक्षा का ज्ञान नहीं होने के बावजूद भी क्या होता है, चाइल्ड लेबर का बढ़ता है। ओके, और नेक्स्ट है अर्ली मैरिजेस। तो ये भी बहुत बड़ा रीज़न है किस चीज़ के लिए, चाइल्ड लेबर के लिए। उसके बाद है हाई कॉस्ट ऑफ एजुकेशन। कभी कभी क्या होता है, जो गरीब लोग होते हैं वो लोग एजुकेशन के मामले में ज़्यादा पैसा बेयर नहीं कर सकते ना, उनके पास पैसा नहीं होता है, जिसकी वजह से वो लोग बच्चों को ऐसा एजुकेशन नहीं दे पाते हैं, लैक ऑफ मनी, तो जिसके वजह से चाइल्ड लेबर भी सोसाइटी में बढ़ते रहता है। ओके, उसके बाद देखते हैं हम लोग सॉल्यूशंस ऑफ चाइल्ड लेबर। इसमें कुछ पॉइंट्स है, देखिए, free education, awareness, empowerment of poor peoples, create demand for skilled and trained workers. यानी कि अगर हमें चाइल्ड लेबर को ख़त्म करना है तो हमें क्या क्या चाहिए, तो फ्री एजुकेशन। अगर एजुकेशन हमें फ्री में मिलने लगेगा तो घर वाले भी क्या करेंगे, बच्चों को पढ़ाई के लिए भेजेंगे। तो ये नॉर्मल सा पॉइंट है जिससे कि क्या हो सकता है, चाइल्ड लेबर को कम किया जा सकता है। अवेयरनेस, लोगों के अंदर जागरूकता का होना ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हमें समझना पड़ेगा कि चाइल्ड लेबर से बच्चों का हर एक एरिया क्या होता है, अफेक्ट होता है, उससे उनको प्रॉब्लम हो रहा है, उनको हार्मफुल होता है, तो उसे हमें क्या करना चाहिए, हटाना चाहिए। ये सब चीज़ का हमें नॉलेज होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जागरूकता होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। नेक्स्ट पॉइंट इसमें एम्पावरमेंट ऑफ पुअर पीपल्स, यानी कि लोगों के अंदर सशक्तिकरण, जो गरीब लोग हैं उनके अंदर सशक्तिकरण का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। यानी कि उनको इस चीज़ के बारे में अवेयरनेस उनको फैलाना पड़ेगा, उनको समझाना पड़ेगा कि चाइल्ड लेबर अच्छा नहीं है, इससे बच्चों के लाइफ में बहुत ज़्यादा इफेक्ट होता है। तो ये सारी चीज़ें से क्या किया जा सकता है, चाइल्ड लेबर को कम किया जा सकता है। इसी में नेक्स्ट पॉइंट है create demand for skilled and trained workers, यानी कि कुशल और प्रशिक्षित श्रमिकों की मांग पैदा करना। तो अगर हमें स्किल्ड और ट्रेंड वर्कर्स मिलेंगे तो ऐरे गहरे लोगों का जरूरत नहीं पड़ेगा ना। क्या होता है कभी कभी हमारे आसपास में कोई भी काम करने के लिए अगर हमें ट्रेंड पर्सन नहीं मिलते हैं तो जो बच्चे होते हैं बच्चों से ही हेल्प लेने लगते हैं, हम लोग बच्चों को उस काम में एंगेज कर देते हैं, जिससे क्या होता है उनको प्रॉब्लम होता है, बच्चों को प्रॉब्लम होता है। तो हमें अगर स्किल्ड एंड ट्रेंड वर्कर्स मिलते हैं, अगर सोसाइटी में डिमांड इस चीज़ को क्रिएट किया जाए, जिससे क्या किया जा सकता है, चाइल्ड लेबर को कम किया जा सकता है। ओके, अभी नेक्स्ट सोशल इश्यूज को देखते हैं जो कि है सुपरस्टिशन, यानी कि अंधविश्वास। इसमें देखिए, a superstition is any belief और practice considered by non-practitioners to be irrational or supernatural, attributed to fate or magic, perceived supernatural influence or fear of that which is unknown। यानी कि अगर हम सोसाइटी में अंधविश्वास को देखते हैं तो ये क्या है, तो लोगों का मानना यह है, यानी कि जो इसमें बिलीव नहीं करते हैं वो क्या मानते हैं, यह एक अलौकिक चीज़ है, ये तर्कहीन चीज़ है जिसमें लोग डर के कारण जादू टोना में बिलीव करते हैं, अज्ञात चीज़ों से वो लोग क्या हो जाते हैं, डर जाते हैं। तो समाज में जो कुछ भी अंधविश्वास हमारे हमारे मन में डर फैला दिया जाता है कि नहीं अगर हम ऐसा करेंगे तो हमारे साथ ऐसा होगा, तो ये सब चीज़ क्या है, अंधविश्वास है, जो कि हमारे समाज के एक बहुत ही बुरा सोशल इश्यूज है। ओके।
उसके बाद इसमें देखते हैं कॉजेज ऑफ सुपरस्टिशन। तो इसमें मेन पॉइंट क्या है, देखिए कल्चर यानी कि संस्कृति। हमारे समाज में हमारे सोसाइटी ने क्या कर दिया, कुछ कुछ कल्चर को हमें दे दिया है जिसे हमें मानना पड़ता है, अंधविश्वास की तरह हम उसे मानते हैं। जैसे बोलते हैं ना, अगर रास्ते में हम जाएं, अगर बिल्ली ने रास्ता काट दिया तो हमारे साथ कुछ बुरा हो जाता है। तो ये सब चीज़ क्या है, हमारे समाज में चलते आता है, संस्कृति में चलते आता है, जो कि क्या है, सुपरस्टिशन के कारण है, अंधविश्वास के कारण है। नेक्स्ट है समाज। तो कल्चर और समाज दोनों ही एक दूसरे से बहुत ज़्यादा रिलेटेड है, क्योंकि सोसाइटी से ही हमें कल्चर मिलता है ना। तो समाज में बहुत सारे ऐसे चीज़ें हैं, बहुत सारे ऐसे थॉट्स हैं जो लोग पुराने ज़माने से बना के लेके आ रहे हैं, एक प्रथा की तरह लेके आते हैं जिसे हमें मानना पड़ता है। तो ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट कारण है सुपरस्टिशन का, अंधविश्वास का। नेक्स्ट पॉइंट देखिए, लेक ऑफ एजुकेशन। तो अगर किसी को एजुकेशन नहीं मिलता है तो एजुकेशन की कमी के कारण भी समाज में अंधविश्वास बहुत ही ज़्यादा बढ़ता है। अगर हम पढ़े लिखे रहते हैं तो हमें उस चीज़ के बारे में नॉलेज होता है कि नहीं, यह क्यों हो रहा है, कैसे हो रहा है, और नहीं हो रहा है तो क्यों नहीं हो रहा है। बट अगर हमें उसके बारे में नॉलेज ही ना हो तो हम तो जो सुनेंगे वही समझेंगे ना। लोग ने जो हमें बताया हम उस चीज़ को ही मानते चलेंगे, एक अंधविश्वास हमारे मन में चलता रहता है। तो एजुकेशन का भी नहीं होना बहुत ही बड़ा अंधविश्वास का कारण है। ओके, इसमें नेक्स्ट पॉइंट देखिए, fear of being called an outcast. यानी कि सोसाइटी में ऐसा भी होता है कि अगर हम किसी चीज़ को नहीं मानते हैं, किसी परंपरा को अगर हम फॉलो नहीं करते हैं तो तो हमारे मन में डर रहता है ना कि अगर हम उस चीज़ को फॉलो नहीं करेंगे, समाज की जो रीति नियम है उस चीज़ को अगर हम पालन नहीं करेंगे तो वो हमें क्या कर देंगे, समाज से बाहर निकाल देंगे, है कि नहीं। तो हमारे मन में डर रहता है और डर के वजह से हम उस परंपरा को मानते हैं, उस अंधविश्वास को क्या करते हैं, मानते चलते हैं। ओके, इसमें नेक्स्ट पॉइंट है लोकल प्रैक्टिस, यानी कि स्थानीय प्रथाएं। तो हमारे सोसाइटी में आसपास हम देखते रहते हैं, हमारे पूर्वजों को दिए हुए कुछ परंपराएं को हम मानते चलते हैं। अगर वही चीज़ें इस पहले वाले पॉइंट से हम रिलेट कर सकते हैं, अगर हम उस चीज़ को नहीं करेंगे तो लोग क्या करेंगे, हमें वहाँ से बहिष्कृत कर देंगे। तो ये सारी चीज़ें था कॉजेज ऑफ सुपरस्टिशन। अभी नेक्स्ट चीज़ को देखते हैं जो कि है हमारा जेंडर डिस्क्रिमिनेशन। हिंदी में इसको लिंग भेदभाव या फिर लैंगिक भेदभाव भी बोलते हैं। तो देखिए, gender discrimination is the unequal और disadvantage treatment inflicted on someone because they belong to a specific gender. It is usually the women who usually have to face such gender discrimination. लैंगिक भेदभाव क्या होता है? किसी के साथ किया जाने वाला असमान व्यवहार या फिर नुकसानदेह व्यवहार, यानी कि अगर देखा जाए दो लिंग को लिया जाता है वहाँ पे और किसी के साथ बहुत असमानता किया जाता है, है ना। तो ये वो कोई एक स्पेसिफिक कोई एक लिंग होता है, कोई स्पेसिफिक जेंडर होता है जिसके साथ यह भेदभाव किया जाता है। अगर समाज में देखा जाए तो किसके साथ होता है, तो महिलाओं के साथ, विमेंस के साथ इस तरह का जेंडर डिस्क्रिमिनेशन किया जाता है। यानी कि अगर आमतौर पे देखा जाए महिलाएं ही इस चीज़ का शिकार होती हैं। किस चीज़ का? लैंगिक भेदभाव का। तो उसके बाद देखते हैं क्या है, The Indian Constitution provide equal rights and privileges for both men and women, but most women across India don't enjoy these rights and opportunities guaranteed to them. This is because of a number of reasons.
इसका मतलब ये हुआ, हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में बहुत सारे ऐसे आर्टिकल्स है, बहुत सारे ऐसे प्रोविजंस है जहाँ पे विमेंस एंड मेन को equal rights and equal opportunities दी गई हैं, जिससे कि वो लोग अपना राइट्स एंड ड्यूटीज़ को एंजॉय कर सकते हैं। लेकिन सोसाइटी में बहुत सारे ऐसे प्लेस है जहाँ पे लोगों को, वहाँ की महिलाओं को अपने अधिकार के बारे में नहीं पता होता है, उनको उसका गारंटी वो लोग नहीं ले पाती हैं, किस राइट को उन्हें एंजॉय करना चाहिए सब के बारे में उन्हें नॉलेज नहीं रह पाता है। तो जिसके बहुत सारे रीजन से बहुत सारे कारण दिया गया है, जिसमें से कुछ हमें यहाँ पे देखने को मिलते हैं। तो देखिए आगे क्या देखते हैं।
तो इसमें फर्स्ट है देखिए पॉवर्टी। अगर गरीब लोग होते हैं तो क्या सोचते हैं, उनके फैमिली में अगर दो बच्चे हैं, लड़का और लड़की है, तो लोगों का मन में क्या माइंडसेट ऐसा होता है कि हम जो कुछ भी देना हो, एजुकेशन देना हो या फिर कुछ अच्छा लाइफ देना हो, हम किसको देंगे, अपने बेटे को देंगे, लड़की को नहीं देंगे, क्योंकि लड़की तो दूसरे घर चली जाएगी, वो पराया धन होती है, इस टाइप का माइंडसेट बनता है ना लोगों के अंदर। तो बहुत गरीबी बहुत बड़ा रीज़न। नेक्स्ट पॉइंट क्या दिया गया है, इलिटरेसी। वो लोग पढ़े लिखे नहीं होने के कारण उनके माइंड में ऐसा बैठ जाता है कि लड़कियों को नहीं पढ़ाया जाना चाहिए या फिर उनको ऐसा नहीं होना चाहिए। वहीं पढ़े लिखे होते तो इस चीज़ को समानता असमानता के बारे में उन्हें नॉलेज होता है ना, तो जेंडर डिस्क्रिमिनेशन भी कम होने के बहुत सारे चांसेस थे। बट इलिटरेसी के कारण भी जेंडर डिस्क्रिमिनेशन को बढ़ावा बहुत अच्छे से मिलता है। ओके, इसमें नेक्स्ट पॉइंट क्या है, patriarchal setup in our Indian society. जो भी हमारे इंडियन सोसाइटी वो क्या है, पैट्रियर्कल सोसाइटी है ना, यहाँ पे पितृसत्ता को माना जाता है, उस व्यवस्था को माना जाता है। तो लोगों के अंदर ये जो माइंड सेट है इस चीज़ पितृत्मक सत्ता, यह बहुत ही बड़ा रीज़न है किस चीज़ का, जेंडर डिस्क्रिमिनेशन के अंदर। लोग क्या सोचते हैं, हर एक चीज़ में पुरुष प्रधान समाज है। ओके, कहीं पर भी स्त्री का अच्छा स्तर नहीं है, उनको समान स्तर नहीं मिलता है, तो पुरुष प्रधान समाज ही हमारे इंडियन सोसाइटी को देखा जाता है। तो ये जेंडर डिस्क्रिमिनेशन का बहुत बड़ा कारण है। ओके, नेक्स्ट पॉइंट देखिए इसमें social customs, beliefs and practice. हमारे समाज में कुछ ऐसे रीति रिवाज है, कुछ विश्वास है, कुछ ऐसे व्यवहार है जहाँ पे जेंडर डिस्क्रिमिनेशन को बहुत ज़्यादा बढ़ावा दे दिया जाता है। इसमें नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, lack of awareness among womens, यानी कि औरतों के अंदर, महिलाओं के अंदर अपनी जागरूकता को लेके उनके अंदर नॉलेज नहीं है। अगर वो लोग अपने अधिकार और कर्तव्य को लेके अगर जागरूक रहते तो सोसाइटी में अपना एक्शन ले सकते हैं, है कि नहीं? वो एक्शन ले सकते हैं, वो बोल सकते हैं। पुरुष प्रधान समाज में वो लोग बोलने के अधिकार उन्हें है, लेकिन इस चीज़ का उन्हें नॉलेज ही नहीं है, उसकी चीज़ का उन्हें जागरूकता ही नहीं है। तो महिलाओं के अंदर जागरूकता की बहुत ही कमी है, जिसके वजह से क्या चीज़ को बढ़ावा मिलता है, जेंडर डिस्क्रिमिनेशन को बढ़ावा मिलता है। ओके, इसमें नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, सॉल्यूशंस ऑफ जेंडर डिस्क्रिमिनेशन। उसमें क्या है देखिए, Give girls access to education, यानी कि अगर लड़कियों को शिक्षा दिया जाए, उनको अच्छा एजुकेशन दिया जाए, तो उससे क्या हो सकता है, जेंडर डिस्क्रिमिनेशन को हटाया जा सकता है। ओके, नेक्स्ट पॉइंट है give women's platform to be in power and achieve economic success, यानी कि महिलाओं को सत्ता में रहने और आर्थिक सफलता हासिल करने के लिए मंच दे, यानी कि उनको एक प्लेटफॉर्म दिया जाना चाहिए सोसाइटी में, हर एक एरिया में जाने के लिए। इकोनॉमिक उन्हें सक्सेस मिलना चाहिए, उन्हें पावर मिलना चाहिए, उन्हें अधिकार मिलना चाहिए। इस सब चीज़ से क्या किया जा सकता है, जेंडर डिस्क्रिमिनेशन को कम किया जा सकता है। ओके, थर्ड पॉइंट इसमें क्या है, end violence and sexual assault against womens, यानी कि महिलाओं के खिलाफ हिंसा और यौन हमले को समाप्त करना। उनके अगेंस्ट में जो कुछ भी एक्शंस होते हैं, वायलेंस होते हैं, उस चीज़ को ख़त्म करके भी क्या किया जा सकता है, जेंडर डिस्क्रिमिनेशन को कम किया जा सकता है। एंड ऑफ चाइल्ड मैरिज, यानी कि जो बाल विवाह का समस्या है, अभी प्रेजेंट में इसको नहीं बोल सकते, बट पुराने ज़माने में ये बहुत ही बड़ा समस्या था चाइल्ड मैरिज, तो उससे भी क्या किया जा सकता है, जेंडर डिस्क्रिमिनेशन कम किया जा सकता है। लास्ट पॉइंट है इसमें देखिए, promoting human rights by supporting media events for girls child, यानी कि बालिकाओं के लिए मीडिया कार्यक्रम का समर्थन करवा के मानवाधिकार को बढ़ावा देना। थ्रू द मीडिया हम क्या कर सकते हैं, इस चीज़ को अवेयरनेस फैला सकते हैं ना ह्यूमन राइट्स के लिए, कि बीइंग ए वुमेन्स हमारा एक राइट है ह्यूमन बींग्स का भी, तो ह्यूमन राइट्स के थ्रू भी हम क्या कर सकते हैं, अपने अधिकार को सुरक्षित कर सकते हैं, जिससे क्या किया जा सकता है, जेंडर डिस्क्रिमिनेशन को ख़त्म किया जा सकता है। ओके, तो आज के लिए इतना ही। तो नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए थैंक यू।